कई लोग भौतिकवादी दुनिया को छोड़कर आध्यात्म की दुनिया में मग्न हो जाते हैं और कठिन ब्रह्मचर्य जीवन जीते हैं। आज हम आपको बताएँगे कि एक नागा साध्वी बनने के लिए महिलाओं को क्या क्या करना पड़ता है। एक महिला को नागा साध्वी बनने से पहले उसे छह से बारह साल के कठिन ब्रह्मचर्य का पालन करना पड़ता है, तभी उसे गुरुवार महिला नागा की दीक्षा देता है। नागा साधु महिलाएँ करती है ये काम। हिंदू परंपरा में किसी इंसान के मरने के बाद उसका पिंड दान किया जाता है, लेकिन नागा साधु बनने से पहले महिला को अपना पिंड दान स्वयं करना पड़ता है। महिला को नागा बनते ही अपने सिर का मुंडन करवाना पड़ता है। मुंडन के बाद नदी में स्नान कराया जाता है। इन सब के बाद सबसे कठिन कार्य महिला को अपने परिवार का मोह भंग करना पड़ता है। आमतौर पर पुरुष नागा हमेशा निवस्त्र रहता है, लेकिन महिला नागा हमेशा ही एक पीला वस्त्र पहनती है। नागा बनते ही महिला को सभी लोग माता कहकर पुकारते हैं। नागा बनाने वाली साध्वी कभी भी अपना अंग भंग नहीं कर सकती है।